Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. दार्मिका ने देखा कि इस सारे चुहे आराम से अपने मुख्या चूहा के साथ रह रहे थे। इतने सारे चुहे एक ही जगा पर देखकर धार्मिका बहुत खुश हो गिया। उसने सोचा, ये तो बड़ी अच्छी जगा है रहने के लिए। ये ही रहकर मैं रोस चुहे खा सकता हूँ। खाना ढूने की जरूरत भी नहीं, इन चुहों को तो मैं जीवन भर तब खा सकता हूँ। अब चुहों को पकड़ने के लिए उसको कोई योजना बनानी पड़ेगी। काफी देर तक सोचने के बाद जम्बुक में मिरने लिया कि वह एक साधू के रूप में उनके सामने जाएगा। धार्मिका उनके बिल के बाहर एक पेल पर खड़ा हो गया। अपना मूँ खुला और आंखें सूर की और। उसी समय चूओं का मुख्या बाहर आया। धार्मिका की मुत्रा को देखकर हैरान रहे गया। स्रीमान आप यहां क्या कर रहे हो। मेरे बच्चे मैं अपने एक ही पेर पर इसलिए खड़ा हूँ क्योंकि यह धर्ती मेरे चार पेरों का वजन नहीं बरदाश कर पाएगी। पर आपने अपना मूँ खुला क्यों रखा है और सूर की और क्यों देख रहे हो। मैं हवा के अलावा और कुछ नहीं खाता और केवल सूर की ही पूजा करता हूँ। जम्बुक की बातों पर विश्वास करकी मुख्या गया बाकी के चुहों को ये बात बताने के लिए। दोस्तों हम बहुत भागिशाली है। हमारे बिल की बाहर जो जम्बुक खड़ा है वो एक साथू है। चलो हम सब उसका आशिरवात लेते हैं। अतह सारे चुहे बाहर आगे धारमिका का आशिरवात लेनी। दिन धार यही चलता रहा। और फिर शान को सारे चुहे अपने बिल में वापस चली गए। जब आखरी चुहा वापस जा रहा था तब धारमिका ने जट से उसको पकड़ा और खा लिया। रोज यही चलता रहा और जब भी मौका मिले दारमिका एक केक करके चुहों को खाता किया। पहले-पहले चुहों ने ध्यान नहीं दिया पर दिन पे दिन उनकी आबादी कम होती गई। यह बिल में पहले बहुत फीड हुआ करती थी पर अभी खारी-खारी लग रहा है न। कुछ तो गड़बड है। मुख्या को अब जम्मुक पे शक होने लगा। उसने सच पता लगाने का निर्मे लिया। अगली शाम जब चुहे अपने बिल में वापस लोड रहे थे तब मुख्या भी अंत तक खड़ा रहा और थोड़े दोर से देख रहा था कि क्या होने वाला है। मुख्या का शक सही निकला क्योंकि जैसे ही आखरी चुहा अंदर जाने ही वाला था जम्मुक ने उस पर जबटी मारा और उसको खा गया। तुरंद मुख्या गया जम्मुक के सामने। धार्मिका हैरान रह गया। मुख्या बोला धोंकि बास इतने दिनों से तुम साधो बनने का नाटक कर रहे थे। हमारी बहुत बड़ी सेना है और तुम बस एक ही हो। यहां से दफा हो जाओ नहीं तो हमारे हाथ मर जाओगे। धार्मिका डर गया और तुर्द वहां से भाग निकला। धो के पास लोग कभी न कभी पकड़े ही जाते हैं।